नेशनल जियो चैनल पर आपने कई बार देखा होगा टाइगर वर्सेस लॉयन की आपस की जंग, लेकिन अब बड़े पर्दे पर यह जंग साफ साफ होती नजर आ रही है। नमस्कार, मेरा नाम है मनीष शर्मा और आप देख रहे हैं Jan Gan Man reacts यानी at the rate J G M reacts. हम बात कर रहे हैं Leo की और टाइगर की। Leo जो तमिल सिनेमा से निकल कर आया है और टाइगर जो हिंदी सिनेमा से निकल कर आया है। अब सवाल यह है कि इनमें से कौन बाजी मारेगा। नेशनल जियो पर हम देखते रहते हैं कि अक्सर लॉयन ज्यादा पावरफुल होता है, लेकिन टाइगर के पास ज्यादा चाल होती है, वो पेड़ पर चल सकता है, वो ज्यादा फुर्तीला होता है एंड ऑल that. अब लेकिन यहां पर जब हम बॉक्स ऑफिस की बात कर रहे हैं तो यह सवाल उठ के खड़ा हो गया है कि आखिर इन दोनों में से कौन भारी है, आखिर कौन जीतेगा, कौन आगे निकलेगा। क्यों बात हो रही है, यह सवाल क्यों उठ रहा है? सबसे पहले देखिए वो ट्रेलर जो कल लॉन्च हुआ और आते ही उसने तहलका मचा दिया। ऐसा तहलका मचाया है कि तमिल से निकली ये दहाड़ हिंदी सिनेमा वालों को सुनाई पड़ रही है और साफ साफ सुनाई पड़ रही है। यशराज फिल्म लेकर आ रहे हैं टाइगर का मैसेज, जो टाइगर थ्री आने का पहले का टीजर है, लेकिन उससे पहले जो ट्रेलर लॉन्च हुआ Leo का, उसने कमाल कर दिया। बॉक्स ऑफिस पर जो धमाल किया वो आप देखिए, ये देखिए, ये है तकरीबन तेईस घंटे का जो अपडेट है। तेईस घंटे में इसने तीन करोड़ से ज्यादा व्यूज हासिल करें। ठीक है जी, तीन करोड़ दस लाख से ज्यादा व्यूज हासिल करें, खाली व्यूज की बात कर रहे हैं। अब टाइगर का मैसेज का देखिए, जो टाइगर का मैसेज आया था, नौ दिन में उसको व्यूज मिले एक करोड़ अस्सी लाख। अब फर्क देख रहे हैं, एक दिन में तीन करोड़ से ज्यादा और नौ दिन में एक करोड़ अस्सी लाख। ये फर्क है जिस हम धमाल की बात कर रहे हैं, जिस टक्कर की बात हम कर रहे हैं और जिस टकराव की हम बात कर रहे हैं। अब आप देखिए, ये जो फिल्म है भारत के सबसे बड़े बैनर है बॉलीवुड का, यशराज फिल्म्स, और उसको भी ऐसा नहीं है, उस जो उसके अंदर भी जो महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है वॉर यूनिवर्स का, ये उसका टीजर है और उसको वो Leo के सामने कहीं ठहरता हुआ नजर ही नहीं आ रहा है। अब आप आगे देखिए, अब करते हैं हम लाइक की बात। तो जब Leo की बात आती है, Leo का ट्रेलर इधर रिलीज हुआ और उधर उस पर लाइन की झड़ी लग गई। सिर्फ इक्कीस मिनट में एक मिलियन लाइक उसके ट्रेलर पर आ गए। यह दीवानगी है Leo की, शेर की दीवानगी है, विजय की दीवानगी है। अब जरा इस दीवानगी को हम परखते हैं टाइगर के साथ में, salman khan के साथ में। जो यशराज फिल्म का प्रोमो रिलीज हुआ है उसके मुताबिक उसके पास वन मिलियन लाइक्स हैं, लेकिन कितने दिन में? नौ दिन में। ये तो मुकाबला बराबरी का लग रहा है, लेकिन जरा इक्कीस मिनट से ऊपर तो चलिए। इक्कीस मिनट से जैसे ही आप ऊपर जाते हैं तो आपको एक दूसरे नजारा दिखाई देगा। सात घंटे में दो मिलियन लाइक, यानी टाइगर से दोगुने सिर्फ सात घंटे में। और इसने रिकॉर्ड बना दिया है, नया रिकॉर्ड बना दिया है। पहली भारतीय फिल्म बन गई है जिसको इतने लाइक मिले हैं यूट्यूब पर। पहली भारतीय फिल्म की बात कर रहे हैं, इस समय हम हिंदी वर्सेस साउथ की बात नहीं कर रहे हैं, हम ओवरऑल बात कर रहे हैं। सबसे ज्यादा इसने लाइक हासिल कर लिए हैं चौबीस घंटे के अंदर, कमाल है ये तो। इतना ही नहीं, सबसे ज्यादा देखे जाने वाला ट्रेलर बन जाएगा Leo का चौबीस घंटे के अंदर।
तीन करोड़ से ज्यादा व्यूज हासिल हो उसे हो चुके हैं। तो अब ये बात है। अब इसका जरा ऑडियो लॉन्च की बात करें, ऑडियो लॉन्च होने वाला था लेकिन हो नहीं पाया, फैंस की दीवानगी बहुत थी और उसके बाद निर्माताओं ने कहा कि हम ये किसी वजह से लॉन्च नहीं कर सकते, वजह नहीं बताई। तो कुल मिलाकर सारी बात आ गई ट्रेलर लॉन्च पर। ट्रेलर लॉन्च हुआ पांच अक्टूबर को, यानी कल के दिन। कल शाम को जब ट्रेलर लॉन्च हुआ तो क्या धमाल हुआ। कल का जो मैंने वीडियो बनाया उसमें मैंने आपको दिखाए थे तस्वीरें, और क्या धमाल हुआ है मदुरै के सिनेमा हॉल के अंदर। एक बार ये पंद्रह सेकंड का विजुअल है, इसको जरा उस शोर को महसूस कीजिए, उस दीवानगी को महसूस कीजिए। देखा आपने, ये दीवानगी विजय की, ये दीवानगी Leo की। और अब यहां से आइए, इस जो आपने ट्रेलर देखा, भीड़ देखी, लोगों का उत्साह देखा, उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद हुआ ये, देखिए क्या हाल हो रखा है सिनेमा हॉल का। फैंस ने इतना हंगामा किया, इतना हंगामा किया कि सिनेमा हॉल की कुर्सियां टूट गईं। इतने जोश में थे विजय के फैंस। अब सवाल यह है कि अब तक आती थी फिल्में, कारोबार अच्छा करती थी, आ, मतलब हम तो ये, मुझे तो याद है कि सालों साल हमने साउथ की डब मूवीज़ को यूट्यूब पर देखा है। और अब अब साउथ के लोगों ने समझ लिया है कि उनकी मूवीज़ पूरे देश में पसंद की जा रही हैं, और देश में ही नहीं है, पूरे वर्ल्ड में पसंद की जा रही हैं। इसीलिए अब वो इसका इंतज़ार नहीं करते कि मूवी आएगी तेलुगु के अंदर, उसके बाद उसको हिंदी में डब किया जाएगा या किसी दूसरी भाषा में डब किया जाएगा। यहाँ पहले ही उसके कदरदान देखने वाले बैठे हैं। Leo तो सही में यहाँ पर जो अटेंशन उसने खींचा है, देश भर का खींचा है, और फिल्म आने से पहले ही यहाँ पे हिट होती हुई नजर आ रही है। ऐसा लग रहा है कि फिल्म हिट जाएगी क्योंकि जो रिस्पॉन्स उसे मिला है। अब देखिए, इस पूरी फिल्म के अंदर संजय दत्त हैं, नॉर्थ इंडिया से या हिंदी सिनेमा से जिसको आप कहें, और फिल्म में एक नेगेटिव किरदार निभा रहे हैं, जैसे हमने केजीएफ में भी देखा था, तो यहाँ पर भी एक विलेन के तौर पर नजर आएंगे। और कहानी जो ट्रेलर से समझ में आ रही है वो ये है कि शायद शायद कि एक शख्स है जो अपना पुराना इतिहास छोड़ के एक सीधी सादी जिंदगी जी रहा है, लेकिन फिर कुछ ऐसा होता है कि वो सुर्खियों में आता है और उसके जो दुश्मन थे उसके पीछे पड़ जाते हैं। हालांकि ट्रेलर देख के तो एक बार को ये भी लगता है कि कहीं डबल रोल की कहानी तो नहीं है, लेकिन शायद जो आखिरी में सिक्का फेंका गया है ट्रेलर के अंदर, उससे अंदाज लगता है कि एक ही सिक्के के दो पहलू हैं और वो सिक्का बाद में खून से रंग जाता है। तो वो जो सीन है ना, तो उससे अंदाज लगता है कि ये पूरी की पूरी कहानी एक ही शख्स की कहानी है। डबल रोल शायद इसमें विजय का नहीं है, Leo का डबल रोल नहीं है, लेकिन जो सीन है जहां से इसने चर्चा खींची, हाइना के सामने खड़ा हुआ Leo, तो हाइना वर्सेस Leo की कहानी बन गई। और जो कालांतर में यह वक्त के साथ में संजय दत्त वर्सेस ये नाम आ जाएगा यहाँ पे, तो हाइना का मुकाबला करता है। और फिर जो ट्रेलर आया उसमें जो वायलेंस है, और पूरी पूरे ट्रेलर के अंदर वायलेंस नजर आती है। तो जो वायलेंस वाला जमाना चल रहा है ये उसी की एक और कड़ी नजर आ रही है जिसमें विजय परफॉर्म करते हुए नजर आ रहे हैं। और यहां पर इंटरेस्टिंग बात यह है कि ऐसा मुझे लगता है पर्सनली कि पूरी फिल्म इमोशन पर ज्यादा बेस्ड है बजाय एक्शन के। एक्शन तो है ही फिल्म में, लेकिन शायद ये कहानी कुछ इस तरह की बन रही, बनती हुई नजर आ रही है कि आदमी अपने परिवार को बचाने के लिए बड़े-बड़े गैंग से भिड़ जाता है, बड़े-बड़े लोगों से पंगा ले लेता है और फिर उनका सफाया करता है। तो ये सारा सीक्वेंस मुझे इस कहानी में नजर आ रहा है और ये लगता है कि गदर की तरह परिवार को बचाने की कहानी ज्यादा है सिवाय मारधाड़ के या गैंग में आगे बढ़ते जाने की कहानी के। तो कई सीन्स हैं इसमें, बड़े सारे उन पे विवाद भी हो रहे हैं, किस तरह के शब्द इस्तेमाल किए गए हैं ट्रेलर में उस पर भी विवाद हो रहे हैं। लेकिन अब कुल मिलाकर दो हफ्ते बाद ये फिल्म रिलीज होने वाली है। उन्नीस अक्टूबर को फिल्म रिलीज होगी बॉक्स ऑफिस पर। पैन इंडिया फिल्म है, पूरे देश में एक साथ रिलीज होगी, विदेशों में भी रिलीज होगी और जो विदेशों से डाटा आ रहा है वो भी कम हैरान करने वाला नहीं है। और कहा जा रहा है कि ये पूरे पूरे चांस हैं कि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर नया रिकॉर्ड बनाए। जैसे यूके का डाटा है, यूके का डाटा हम आपको दिखाते हैं। फिल्म ने, Leo ने अब तक तीन सौ के यानी तीन सौ हजार पाउंड की एडवांस बुकिंग कर ली है। इससे ऊपर कौन-कौन भारतीय फिल्में हैं? जवान है जो तीन सौ सात के है और पठान है जो तीन सौ उन्नीस के है। तो इन दोनों फिल्मों का क्रेज इससे ज्यादा था, लेकिन ऐसा लग रहा है कि क्योंकि अभी, अ, बारह तेरह दिन बाकी हैं और पूरे पूरे चांसेस बात के हैं कि जवान और पठान से भी आगे पहुंच जाएगी Leo. तो बात सिर्फ टाइगर की नहीं है, तो पठान और जवान से भी ऊपर क्रॉस करने वाली है। और ऐसे में ये चैलेंज होगा आने वाली फिल्मों के लिए, आने वाली हिंदी फिल्मों के लिए कि कैसे वो Leo से टकराती हैं, क्या Leo का सामना कर पाती हैं या Leo की कहानी कैसे निकल के आती है, अब वो बॉक्स ऑफिस पर पता चलेगा। आपको वीडियो कैसा लगा आप जरूर बताइएगा और प्लीज अब तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारा चैनल JanGanManReacts यानी at the rate J G M reacts, ताकि रोज हम आपके लिए अपडेट लेकर आ सकें। नमस्कार।